लेकिन महामता को स्कून नहीं आता था, वो अपने हां से मेशा यही स्वाल करती रहती थी कि कैसे इंसान जुकाली बेडियों की तरह हमारे इंदर चुपे हुए हैं, हम इनको कैसे पहचानें, कि रादे क्या हैं और हो क्या चाहते हैं, और हम इनके बुस्रे चाहिदों का कैसे में इनके कानों में मिली ताहनी के वाद सुनी, कि होसला नहारो आगे भरो मंजिल आपके बूँगा, बी चाहने के तमाम लोगों कुछ जमा किया और मशरा करने के बाद बोली, अब वक्त आ गया है कि अन अफराद की कौम हर बच्चे बड़े और लोगों को करना है, अगर आप चाहते हैं कि हम इस माशरे में इजज़त और स्कून के सारे हैं तो आपको मेरसा मिलकर कुछ तदावीर हैं, इसमें से कुछ तदावीर यह हैं, सबसे पहले तो आपने महले कजबे में देखना है कि इर्ट कि कोई मश्कूक या कोई अजनबी शख्स तो नहीं ख और कोई भी दुकानदार अपने महले या टाउन में दुकान खोलने से पहले ही इर्ट की का जाइजा ले कोई मश्कूक लड़का या नहीं खड़ा अगर तो खड़ा तो उसको इतला दें, हर महले में ऐसे सेंटर्स जो जो जरूर होने चाहिए जो नागहानी हाला से लोग और हमें खुद इसकी तसली तस्वीर बनाना होगा, हमें अपने हमसाहियों से तालुप बेहतर बनाने होगे और एक दूसरे सा दुख दर्ज में जरूर श्रीक होना होगा, आपस में मुहबत, रवादारी और बर्दार्स को खड़ूर होगा हम शोदा पिशावर के लिए तुम जिन्दा हो जब तक संदिया बाकी है तुम जिन्दा हो तुम जिन्दा हो एए मेरे बतन के शहजादों तुम जिन्दा हो कुछ दूखे भूखे है बूलो तुम जिन्दा हो हर मा की पुर्णगांगों में हर बाखे तुटे फ़ाबों में हर बेहन की उजी सांसों में हर बाई की विक्री यादों में तुम जिन्दा हो हम तुम को भूल नहीं सकते याद यक तो जीवन है तुम्हारी नुश्मू है अर्ण तुम्हारा मसकन है तुम जिन्दा हो तुम जिन्दा हो जिन्दा हो